नरेंद्र मूधी का ऐसा अंदाज बहुत कम देखता है जब वो रौ में हो भाशन में रोश हो जबान पर तलखी हो भीकुटी भी तनी हो लेकिन मूधी का ये रूप तब जरूर देखता है जब बात राश्र की हो बात कश्मीर की हो बात तीन सो सत्तर की हो तब मूधी के तेवर देखते ही बनते हैं पियम मूधी आक्रामक अंदाज में विरोधियों पर प्रहार करते हैं देश की बात आते ही मूधी की शक्सियत बदल जाती है पियम मोदी चुनावी रैली में भी पुर्जोर तरीके से राश्र प्रेम प्रत्थम की सौगंध दोहराते हैं बिहार के नवादा में मोदी ने शहीदों के अपमान को बहुत बड़ा मुद्दा बना दिया है शहीदों की गुर्बानी का जिक्रकर मोदी ने 24 के रणकार रुख ही बदल दिया है ये बात निकली कहां से पहुची कहां तक है इसे समझे उससे पहले मोदी के भाषन का ये हिस्सा ध्यान से सुनिए ये मोदी की गारंटी उसे भी रोकना चाहते हैं ये भूल रहे हैं कि मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी मोदी ने कश्मीर में 370 खत्व करने की गारंटी दी थी नतीजा क्या हुआ नतीजा क्या हुआ तिन सो सत्तर गई की नहीं गई गई की नहीं गई रहत्रस्तान की धर्ति पर भी इतने ही बीर परिवार है जिनके बेटे मात्र भूमी में कश्मीर के रक्षा करने के लिए शहीद होकर के लोटे हैं आप ये कहा रहे हैं कि हिंदुस्तान के उस कोने को क्या लेना देना उस कोने को क्या लेना देना ये टुकडे टुकडे करने वाली गैंग का प्रताब है कि ये लोग ये भाशा बोलने लगे हैं क्या ऐसी भाशा बोलने वालों को माप किया जा सकता ह क्या सहीदों का पान सेंड किया जा सकता है 370 पर फिसली सुभाग मच गया घमासान मोदी के निशाने पर टुकडे टुकडे गैग मोदी की गैरंटी पर डाउट मना है कश्मीर को अनुच्षेद 370 से आजाद रखने की मोदी की गैरंटी पर संदेह जताना कॉंग्रेस अध्यक्ष को बहुत भारी पड़ रहा है मोदी पर निशाना साथने के फेर में कॉंग्रेस सद्ध्यक्ष मल्लेकारजुन के जबान के अफिसली उन्हें BJP ने बैक फुट पर पहुँचा दिया है पूरा मामला तफसील से आपको बताते हैं कॉंग्रेस अध्यक्ष मल्यकारजुन खरके ने जैपूर की न्याय पत्र रैली में आर्टिकल 370 की बात करने पर प्रधान मंत्री पर हमला बोला, मगर वो अपने बयान की वज़े से बीजेपी के निशाने पर आक है। रैली में उन्होंने इस बात पर सवाल उठाया कि पीएम राजस्थान की जनसभा में वहां के स्थानिय मुद्देना उठाकर कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने का बखान क्यों करते हैं। इनको निकाल दिया। अरे यहां के लोगों से क्या वास्ता है। ठीक है? आप जाके कश्मीर में बोलो, जम्मू में बोलो। कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने के लिए जब बीजेपी सरकार 2019 में संसद में प्रस्ताव लाई थी, तब ग्रे मंत्री अमित शाने दो टू का था कि कश्मीर पर जान तक नियोच्छावर है। खरगे के बायान पर भी अमित शाने यही बात दोरा कर हमला बोला और ट्वीट किया कि जम्मू कश्मीर भारत का अभिन अंग है और हर भारतिय का जम्मू कश्मीर पर हक है। खरगे का मतलब आर्टिकल 370 से था लेकिन उन्होंने अपने बायान में 371 बोला इस बात पर बीजेपी अध्यर्ष जेपी नडडा ने भी उन्हें घेर लिया। 371, he does not understand the difference between 370 and 371. He was talking about 370 and he was quoting 371. Which type of teaching they have? I believe that we all are very much involved with Jammu and Krishnick. Am I right? अला कि कॉंग्रेस ने खरगे के बयान पर सफाई भी थी और कहा कि प्रधान मंत्री को अपनी रैली में राजस्थान के इस्थानिय मुद्नों पर बात करनी चाहिए ना कि आर्टिकल 370 पर. अभी बाबा साहब अमेटकर के सम्विधान को हटा कर नरेंदर मोदी के सम्विधान को लाने के लिए 370 और 400 की बात कर रहे हैं. मैं फिर से कहूँगा 2004 में इंडिया शाइनिंग हमारे देश के बीश्वंपिता महा अटल ब्यारी वाच्षवाय प्रधान मंत्री थे, हम राजस्थान हार चुके थे. मगर पीजेपी नेताओं ने खर्गे पर हमले करना बंद नहीं किया. राजस्तान वो धर्टी है जहांके वीरों ने कश्मीर की रक्षा के लिए देश की सीमाओं के रक्षा के लिए अपनी जान दी है. इसी 370 के काराई बहुत सारे राजस्तान के नोजवान वहाँ पर सहीध हुए हैं. खड़के जी को ये बात याद रखनी चाहिए. इस से पहले बीजेपी ने राखुल गांधी के शक्ति वाले बयान पर उन्हें आड़े हाथ लिए. और अब खरगे के बयान ने बीजेपी को एक बर फिर कॉंग्रेस पर हल्ला बोलने का मौका दे दिया है. नरेंद्र मोधी अब इस मुद्धे को छोड़ने बाले नहीं क्योंकि कश्मीर पर मोधी कभी किसी तरह का समझोता करते नहीं. मोधी जानते हैं कि कश्मीर को लेकर देश का जन्मानस क्या सोचता है. इसलिए वो कश्मीर पर क्लियर स्टैंड लेते हैं. खै, अब उस आर्टिकल की जानकारी भी आपको देते हैं जो घलती से खरगे की जुबान पर आया. समविधान में आर्टिकल 371 के क्या प्रावधान हैं? इसे भी जानिए. अनुछे 371 और इसके क्लॉज विशिष्ट राज्यों को विशेश प्रावधान देते हैं. जब देश का समविधान लागू हुआ तब आर्टिकल 370 और 371 दोनों इसका हिस्सा थे. 370 जहां जम्मु कश्मीर के लिए था. वहीं आर्टिकल 371 तबके बॉम्बे और आज के महराश्व के कुछ इलाकों के लिए था. आर्टिकल 371 में 371A, 371B, 371C, 371D, 371E, 371F, 371G, 371H और 371J शामिल हैं. ये सभी अलग-अलग राज्यों को विशेश राज्य का दर्जा देते हैं. अनुच्षेद 370 और 371 के कन्फ्यूजन को दूर करने के साथ ही ये भी जान लीजे कि 371 से किस राज्य को क्या विशेश प्रावधान मिलता है. सम्विधान जब लागो हुआ तो अनुच्षेद 371 के तहट महराश्यों और गुजरात में कुछ क्षित्रों के समगर विकास और सरकारी खर्च की जरूरत का आंकलन करने के लिए विकास बोर्ड के निर्मान के आवश्यक्ता थी. अनुच्षेद 371 के तहट अन्य राज्यों से संबंधित क्लॉज को बाद में संशोधनों के जरिये शामिल किया किया. अनुच्षेद 371 के तहट नगालंड से संबंधित प्रावधान शामिल है, जिससे संसद ऐसे कानून नहीं बना सकती जो नागाओं की सामाज धार में या प्रथाकत कानूनी प्रथाओं या राज्य विधान सभा की सहमती के बिना भूमी के हस्तांतरन और स्वामित्यों को प्रभावित करते हैं, अनुच्षेद 371 G के तहट मिजोरम और मिजोरम वासियों को भी इसी तरह की सुविधा प्रथान की गई है, अनुच्षेद 371 B और C में असम और मणीपुर की विधान सभाव में, विशेश समीतियों के निर्माण की अनुमती देते हैं, इन समीतिय में क्रमश, आदिवासी क्षित्रों और पहाडी क्षित्रों से चुने गए विधायक शामिल होते हैं, जन संख्या के विभिन वर्गों के अधिकारों और हितों की रक्षा के लिए सिक्किम विधान सभा में, अनुच्षेद 371 F के तहट आरक्षन प्रदान करने के लिए व विशेश प्रावधान भी पेश किये गए हैं, बता दें कि नगालेंड, मडेपोर, सिक्किम, मेचुर, अरुनाचल प्रदेश, 371 एच और गोवा, 371 आई के लिए अनुच्षेद 371 के तहट विशेश प्रावधान इनमें से प्रतेक राज्य के आधिकारिक तोर पर अस्त दित्तों में आने के तुरंट बाद पेश किये गए थे 370 और 371 में बहुत बड़ा फर्क है, 370 कश्मीर के लिए कांटे की तरह था, जिसका नफ़ा नुकसान बहशत गर्द आका उठा रहे थे कश्मीर के अमन के दुश्मन इसी आर्टिकल को टूल की तरह इस्तेमाल कर अलगाव बाद की बारूदी साजिश रचते थे आर्टिकल 370 के खात्मे की दरकार लंबे अरसे से थी, जिसे 5 अगस्त 2018 को मोदी जरकार में चड़ से उखाड़ फेंका है 370 से मुक्त कश्मीर की नई तस्वीर अब पूरी दुनिया देख रही है मोदी ऐसी ही कश्मीर की गैरंटी देते हैं जहां शांती हो, तरक्की हो और उन दुश्मनों को तुदकार हो जो सरहत पार बैठ कर भारत के खिलाफ को चक्र रचते हैं